असलामों अलाइकूम माई टू फेमली आप लोग कैसे हो और आज की वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करूंगे बहुत ही जबर्दस्ट पांड केक की रेसिपी तो सबसे पहले मैंने आपे मेजरिंग स्केल्स लिया है और साथ में एक बोल लिया है बोल का जो वेट है उस और उसको में अच्छी तरह से बीट करूंगी और साथ में डालूंगी 170 ग्रम्स में कस्टर शुगर लिया है और शुगर डालने के बाद में अच्छी तरह से बीट करूंगी और जब तक वो प्लाफिनिस ना जाए और बाटर की कलर भी चेंज ना हो जाए और शुगर भी अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए तब तक में बेट करूंगी और जब हमारा पाटर का जो कलार चेंज हो जाएगा तब में बेट करना बंद करूंगी और बाकी का जो इंक्रिटेंस ही और एक एक करते करके डालती जाओंगी तो यहां पर देखियों साइद में शुगार पर देखिये अच्छी तरह से कलर भी चेंज हो गया है तो साइड को में क्लीन कर रही हूं कि यूँकि बाटर डालने के वाज़े से साइड में बहुत जारा पहल जाता है तो उसको क्लीन करना भी बहुत ज़रूरी होता है नहीं तो और साइड का जो पर रह जाएगा वह अ अब फोलो कीजिए कर ड़ा कि आधि आगा ओ पिए नेकस्ट अंडाह दाल दिया है सेगंड जो हमें रहे अंड लिया था उसको में डाल दिया है और घुर दालने के बाद में फिरसी एक दो मिनित के लिए बीट करंगी और इसको बाड़ भीव मीं को मत कीजिए क्यूंकि ब और निष्वाटा जो हे वह कुल राख जो पेटार हो कराभ जाएगा और ऑर जाथ जो एगे एक वेची सी डाल दिया है और रिट कर लेती हो अ कि pastr लेक्जार HIS मिक्स हो जाएगा ताब इस जाएगा राई जो इंघ्रीडिंस हमने लिया था तो वे डालूँगी तो वे अपे ओर दोंगी तो जाए राइबीपरिज्पून लिया है के बाद में नियक्स होने के बाद में नियाप ऊपे लिए टॉर्ग मेल के सोनी के बाद होगे करилась करें नहिक्स सबिक्स्त समय क्या है और किसे निया कि नार्ष होने झौन लिए का निया कि मैं इसी साथ मेनी अपर और यूस लिया है तो में इसके साथ मेनी आंपE जोसे वह लास्ट में डालूंगे तो इस रेसिपी के लिए मैंने कोई एसेंस पगेरा कुछ भी नहीं डाला है नेचरल चीज लिया है तो उसी से ही बहुत अच्छा एक प्लेवार आ जाएगा के और देखिए अच्छी तरह से जब भीट हो जाएगा तो इसमें ज्यादा भीट करन जो जुस्ता हो समय डालूंगी और अच्छी तरह से मिक्स करोंगी करिंसक्राउ हे तो यह पर देखे आमिक्स भी हो गया है और बेटर का तिक निस टेकी कितना पार्फेक्ट आया है और अभी इसको मन मैं टाल ओंगी तो मैंनी आप 8 आप 4 इंच का मैंनी आपे मॉल्ड लिया है और सारा बेटर में अची तरह से टालूंगी और यहां पर बेटर डाल दिया है हमने तो इस पेटर से में अच्छी तरह से उपर का जो फिनिशिंग हो करूंगी तो यह थीक पेटर होने की बज़े से वह इस तरह से एक साइड में रह जाता है तो कभी कम कभी जादा हो जाएगा तो इसके यह इस पेटर करना बहुत ही जर करेंगी और तिन चार बार मिनिट टाप करेंगी ताकि अंदर में कोई यार भाव भूसरे जाएगा तो निकल जाएगा और मीडिन में कोई गैप नहीं रहेगा तो यहां भी रेडी है बेक होने के लिए और बेक मेंने 180 डिग्री पर 35 टू 30 to 35 मिनिट के लिए रखती है था और उसको रेस्ट होने के लिए ठांडा होने के लिए आदर गंटा चाहिए था लेकिन में वीडियो में आप लोग को दिखाना था तो इसलिए मैंने 10 मिनिट रखकर निकाल लिया है और अगर पुरा ठांडा होने के बाद काट करेंगे तो काटिंग में बहुत अच्छी त आप लोगों को दिखाऊंगे कितना सफ्ट बनाही और काट करके अंदर का प्रोशन भी दिखाऊंगे आई हो तो यह ता मेरा आज का वीडियो आई होग कि आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगेगा अगर अच्छा लगा तो वीडियो पे लाइक कीजिए कॉमेंट आप लोगों किसाद तब तक कि लिया लाविग हुआ है झाल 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 झाल